नमस्कार, The Lallantop देख रहे हैं आप और मैं गरिमा। tokyo olympics में बुधवार के दिन भारतीय पहलवान Ravi Kumar Dahiya ने भारत का झंडा बुलंद कर दिया है। टोक्यो से मीराबाई चानू के बाद कोई खिलाड़ी कम से कम silver medal लेकर आएगा, वो Ravi Kumar Dahiya ही है। बुधवार को सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी में कजाकिस्तान के Nurislam Sanayev के खिलाफ मुकाबला जीत रवि फाइनल में पहुंच गए हैं। लेकिन मैच खत्म होने के बाद इस मैच की एक ऐसी तस्वीर वायरल हो रही है कि पूरा देश कजाकिस्तान के पहलवान Nurislam Sanayev को बेईमान बुला रहा है। दरअसल सेमीफाइनल मैच के दौरान रवि जब पॉइंट्स के लिए नूर इस्लाम को मैच से बाहर कर रहे थे, तभी नूर इस्लाम ने खुद को रवि की मजबूत पकड़ से बचाने के लिए उनके हाथ पर जोर से काटना शुरू कर दिया। कजाकिस्तान पहलवान के दांत रवि की बाजू पर इतनी बुरी तरह से गड़े कि उन्हें मजबूरन इस पहलवान को छोड़ना पड़ा। हालांकि बाद में रवि ने इस चीज की शिकायत मैच रेफरी से भी की, लेकिन कजाकिस्तान पहलवान की इस हरकत ने उनके लिए भारतीय फैंस के दिलों में इज्जत कम कर दी है, क्योंकि हार और जीत खेल का हिस्सा है और इसमें बेईमानी करने वाले को कभी भी इज्जत नहीं मिलती। मैच का अंजाम ये हुआ कि इस बेईमानी वाले दाव के बाद भी Nurislam Sanayev मैच को नहीं जीत पाए। अपने पहलवान रवि ने ऐसा दाव मारा कि एक वक्त पर दो नौ से आगे चल रहा ये पहलवान एकदम से पटखनी खा गया, जिसके बाद नूर इस्लाम को इंजरी भी हुई और वो इस भारतीय शेर से मैच में आगे नहीं लड़ सका। Ravi Dahiya ने सात नौ से इस मुकाबले को आसानी से जीत लिया। सोशल मीडिया पर रवि के लिए उमड़ा प्यार। ये पिक्चर देखने के बाद सोशल मीडिया पर नेटिजन जमकर रवि की तारीफ कर रहे हैं, उनकी हिम्मत की दाद दे रहे हैं और भारत के एक और मेडल पक्का करने की बधाई भी दे रहे हैं। उनको चैंपियन बताते हुए लोग नूर इस्लाम को कह रहे हैं कि एक चैंपियन के आगे वो वही कर रहा है जो वो सबसे अच्छा कर सकता है। टोक्यो सफर Ravi Dahiya का ये पहला olympics है और अपने पहले olympics में ही उन्होंने silver medal देश को दे दिया है। अपने पहले मुकाबले में उन्होंने कोलंबिया के आस्कर टिग्रोसिस को तेरह दो से हराया। उसके बाद सेमीफाइनल में प्रवेश करने के लिए बुल्गारिया के गियोर्जी वांगलोवी को चौदह चार से हराया था। अब रवि गोल्ड मेडल की दावेदारी पेश करने के लिए गुरुवार को उतरेंगे। आपको बताते चले, Ravi Dahiya ने इस मेडल के साथ भारत की मेडल टैली को बढ़ा दिया है। भारत के पास अब चार ओलंपिक मेडल हो गए हैं। इस स्टोरी में बस इतना ही। आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।